Hello friends, welcome to Aadya's Kitchen 24.
आज हम बनाने जा रहे हैं खस्ता Namak Paare, जिसे हम निमकी खस्ता Matar recipe के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की इस रेसिपी को। सबसे पहले हम लोग डो तैयार कर लेंगे। इसके लिए हम लोग एक परात में मैदा डालेंगे, एक चम्मच नमक डालेंगे, अजवाइन और कलौंजी डालेंगे, दोनों हाथों से रब करके डालेंगे, इससे इसका अच्छा फ्लेवर आएगा। अब बीच में एक छोटा सा होल बनाकर अब इसमें रिफाइन ऑयल डालेंगे। रिफाइन ऑयल डालेंगे। इसे फ्रेंड्स मोइन भी बोला जाता है। जो ऑयल या घी हम लोग डालते हैं ना, इसे मोइन बोला जाता है। तो इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे, इससे क्रंच आएगा। जो मोइन होता है ना, ये क्रंच लेके आता है, और अगर अच्छे से मिक्स नहीं होएगा तो इसमें क्रंच नहीं आएगा। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से इसे अच्छे से हम लोग मिक्स करेंगे। इस तरह पता चलेगा कि हम लोग मैदा को हाथों से इस तरीके से कर रहे हैं तो लड्डू बन रहा है। इसका मतलब है कि टेक्सचर हमारा बिल्कुल सही है, ऑयल हमारा बिल्कुल सफिशिएंट है। तो अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हार्ड डो बना लेंगे और मसल मसल कर इसका डो बना लेंगे। सॉफ्ट डो नहीं बनाएंगे, हार्ड डो बनाएंगे फ्रेंड्स, नहीं तो इसमें क्रंच नहीं आएगा। तो ये लीजिए, हमारा Namak Paare का डो बनकर बिल्कुल तैयार हो गया। अब इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे।
दस मिनट हो गए हमारे। अब हम लोग डो को एक बार चेक कर लेंगे। इसे फिर से एक बार मसल लेंगे अच्छे से। और अब इसके छोटे-छोटे लोई बना लेंगे, इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर लेंगे। अब इसमें से एक लोई ले लेंगे और बाकी के लोई को ढककर रख देंगे। अब इसे हाथों से अच्छे से गोल शेप बना लेंगे, पेड़े बना लेते हैं इस तरीके से। इसे फैला देंगे इस तरीके से। और अब हम इसे अच्छे से बेल लेते हैं, थोड़ा पतला ही बेलेंगे और इसमें बिल्कुल भी कुछ नहीं लगाना है। ये देखिए कितने ईज़िली से ये उठ रहा है, क्योंकि इसमें हम लोग मोइन डाला है। ये लीजिए, इसे हमने बेल लिया है। इस तरह से हम लोग पतला बेल लेंगे। अब एक पिज़्ज़ा कटर के हेल्प से मैंने साइड से कट कर रही हूँ। इस तरीके से लाइन बना लेंगे। आप चाहे तो इस जगह चाकू भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ हाफ इंच के डिस्टेंस में इस तरीके से सीधा लाइन बना लेंगे। अब इसे हम इस तरह डायमंड शेप में कट कर लेते हैं। और इसे अब इस तरीके से ये देखिए डायमंड शेप में मैंने कट कर लिया है। आप चाहे तो आप अपने मनपसंद की किसी भी शेप में कट कर सकते हैं और इसे निकाल लेंगे। एक प्लेट में डायमंड शेप में कट करके मैंने सारे Namak Paare को निकाल लिया है। अब इसे हम फ्राई करेंगे। तेल हमारा अच्छे से गर्म हुआ कि नहीं चेक कर लेते हैं। एक Namakpare को तेल के अंदर डाल देंगे। ये देखिए तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। इसे बाहर निकाल देंगे और बाकी के Namakpare को डालकर हम फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रहेगा। थोड़ा ध्यान से डालेंगे। ये देखिए जाते ही तेल में घुल गया, अलग-अलग हो गया। और इसे अब हम लोग कंटिन्यूस चलाते रहेंगे और फ्राई करेंगे जब तक कि लाइट ब्राउन कलर ना हो जाए।
इसे आप कंटेनर में बंद करके एक से दो महीने तक रख के भी खा सकते हैं। ये कभी ख़राब नहीं होते या कहीं बाहर जा रहे हैं तो ये ले जा सकते हैं। तो आप अपने snacks खुद ही बनाकर ले जाइए। ये देखिए लाइट ब्राउन कलर हो गया। अब हम इसे निकाल लेंगे। बाकी के Namakpare को भी इसी तरीक़ा से लो फ्लेम करके निकाल लेंगे। निकालते समय ध्यान रखिए कि गैस का फ्लेम लो कर दें आप। इसी तरीके से बाकी के बचे हुए Namakpare को भी हम लोग फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा Namakpare बनकर बिल्कुल तैयार है। ये खाने में बहुत ही crispy लगता है। तो आप भी इसे बनाकर खाइए, खिलाइए। और अगर आपको वीडियो मेरी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। So stay tuned for my next recipe. Thank you so much for watching my video. Bye, take care.